कल की न्यूज़ है के एम हॉस्पिटल की आई हुई है। वीडियो मैंने शेयर किया हुआ है यहाँ पे। एक पेशेंट जो कि वेंटिलेटर पे था और वो वेंटिलेटर बंद करके हॉस्पिटल ने बोला कि मर गया है। गलती से उसके एक रिलेटिव ने उसके जाने के बाद उसके बदन पे हाथ रखा, उसको समझा कि उसके हार्ट बीट चालू है और फिर बहुत बड़ा राड़ा हुआ। मगर ये समझिए, जब एक आदमी का ज़िंदा होते हुए उसने बोला कि मर गया है और बाद में अगर वो कोरोना पॉजिटिव दिखाया गया होगा तो उसकी बॉडी देते नहीं है। ऐसा एक केस दिल्ली में नहीं मिला है जिसमें सौ पेशेंट्स के ऑर्गन्स जो थे वो गायब थे और बहुत सारे यहाँ पे हो रहे हैं। नागपुर में एक केस हुई थी या फिर और हिंदुस्तान में, राजस्थान में हो रहे हैं, यूपी में, एमपी में हो रहे हैं कि पेशेंट्स की बॉडी नहीं दी जा रही है और बाद में पेशेंट्स के रिलेटिव ये कहते हैं कि हमारे रिलेटिव का भाई का या फिर किसका भी जो ऑर्गन निकाले गए तो कोरोना बॉडी डेड बॉडी से फैलता नहीं है। 150 इटली के डॉक्टर्स ने पोस्टमार्टम किया और उसमें कोरोना मिला नहीं है। तो ये जो चल रहा है पेशेंट की बॉडी नहीं देना मरने के बाद में कोरोना के नाम के पीछे, तो ये कोई बड़ा organ harvesting कैंप तो नहीं, ये बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है क्योंकि ऐसा स्कैम इसके पहले भी हुआ है चाइना में। फॉल्कन फॉलगॉन नाम की जो एक उनका ये था ट्रेंड था, जहाँ पे जैसे अपने पे योगा है वहाँ पे फॉलगॉन नाम की एक योगा का प्रकार चलता था। उसके 50 लाख लोगों को चाइनीज़ गवर्नमेंट ने उठा के जेल में डाला था और बाद में उसके ऑर्गन्स जो है वो हार्वेस्ट किए गए थे, ब्लैक मार्केट में बेचे गए थे। उसका वीडियो जो है मैंने शेयर किया है अब आज और कल रात को। और साथ में ये भी याद रखिए कि वो जो डॉक्टर था जिसने ये सब किया दस साल, वो खुद यूएन गया, यूनाइटेड नेशन में गया, सरेंडर किया और ये सारा स्कैम बताया। आज भी चाइना के खिलाफ यूएन के अंदर क्राइम अगेंस्ट ह्यूमैनिटी की केस चल रही है। अगर आपके कोई रिलेटिव को कोरोना होता है और उसकी बॉडी आपको नहीं मिल रही है तो ध्यान रखिए, organ harvesting एक बहुत बड़ा स्कैम अब हिंदुस्तान में चालू हो चुका है कोरोना के पीछे। तो इसलिए संभल के रहिए और कोरोना की जो चल रही है ये सब बातें ध्यान रखिए। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।